असलाम अलेकूम और रहमतुल्लाव वर्कातू इत्यार नूज में आप सबीका खार मगदम है। करने वाले को भी गिरफतार किया गया था उसे भी हिरासत में लिया गया था लेकिन उसे कुछ दिनों में छोड़ दिया गया था इसे भी इतला हासिल है। का तथकरा इसले करना पड़ रहा है क्योंकि हाल ही में अदालत की हिदायत पर उन नौजवानों पर जो भाजपा हुकूमत में मुकदमे दायर किये गये थे वने वापिस लिया गया। सिद्रामया हुकूमत ने इसका ऐलान भी किया पर अब जब मुस्लिम नौजवानों पर लगे मुकदमों को वापिस लेने का ऐलान किया गया तो भाजपा की पेट में तकलीफ होना शुरू हुआ। भाजपा इस पर सियासत करते देखा जा रहा है। मुस्लिम नौजवानों पर पहले तो यूएपिए जैसे खतरनाग दफाएं लगाना ही गलत था। और गरीब मजदूर पेशा मुसल्बानों को यूएपिए के तहर तकरीबन डेट से दो साल तक जेलों में कैद करना ही अपने आप में जुरू था। कॉंग्रिस की हुकूमत बनने में मुसल्मानों का है एहम किरदार होने के बावजूद मुसलिम समाज मुश्किल दावर से ही गुजर रहा है कैसकते हैं। आज भी टूबी रिजर्वेशन जो भाजपा ने रद किया था कॉंग्रिस की हुकूमत में बहाल नहीं किया गया जबके वादा किया गया तक कि अगर हुकूमत कॉंग्रिस के आती है तो उसे फिर से बहाल किया जाएगा। खेर कई सारी मामले हैं पर अब जब दो साल के करीब तक जेलों में रहने के बावजूद मुस्लिम नौजवान रिहा होते हैं। कॉंग्रिस हुकूमत की कैमिनेट में फैसला लिया जाता है कि मुकदमों को रद किया जाए। और खास दोर से अदालत के फैसले के बाद एलान भी किया जाता है। और यह ऐसा कोई पहला मामला नहीं है। इससे पहले भाजपा के दोर में पूरे मुल्की सतह पर जहां भी भाजपा की हुकुमत है। जो भाजपा और आरेस से जैसे तंजमों से जुड़े हुए है। इसके बावजूद एक खंगामा भाजपा की जानिब से करनाटक में बरपा किया जा रहा है। कॉंग्रेश मुसलमानों की हिमायत कर रही है। और दंगाईयों के मुकदमे रद कर रही है। वही दूसरी और सबसे ज़्यादा फसादात में पेश-पेश रहने वाले बजरंग दल, राम सेना, गोरक्षा के नाम पर मुसलिम नौजवानों को पीटने की वारदातों को अंजाम देने वालों पर हामेशा भाजपा हुकूमत महरबान रही है। और फिलाल तो वो दौर तो खुली आँखों से देखने को मिल रहा है। पर रहा करके फूर मालाया और मिठाया तक्सीम की जाती है। अब तो मुसल्मानों के खराब जितना बोलता है या कुछी फसाद में वो शरीक हो जाता है तो गोया उसे पहातूर, शूर्वीर या फिर देश-बक्त कहते वे लीडर बना दिया जाता है। भी मज़वी तशद्द में मुलविस हिंदुतवद्य अफराद थे। इन्हें भाजपा हुकूमत की जानिव से मामिले को वापिस लिया गया। कुल तीन सो पचासी मुकदमों में दो हजार से जायद फिरका परस्त अफराद शरीक थे। एक हजार से जायद जर्म की वारदातों में मुलविस थे। इसके अलावा मुकदमों को वापिस लेने का फैसला लिया गया। अगर खास्त दौर से जिक्र किया जा तो चिक मंगलूर में गोरक्षकों के जरीए मुसलिम नौजवानों पर जान लेवा हवला। फिटीपु जहनती मन आने को लेकर कोडगू और मैसूर में तशक्दुद बरबा करने की वारदाते राम नौमी हनवान जहनती और गनेज जेसक्तिवारों के आसपास की इन्हीं फिल्का परस्तों की जानिब से की गई कहीं सरी वारदातों को इसमें दर्ज किया जा चुका है और भी कई वारदातों में ये लोग शरीग हो चुके हैं लौ जहाद के नाम पर कहनिया बना करें की समाज को हिराचा करना और सात में इसाईयों के चर्च पर भी हमले करना और मजब तप्तिली के मामले को लेकर रिसाइयों को भी परिशान करना जैसी घटनाय शरीक थी क पर लगे मुकदमे वापिस लेने पर भी हंगामा किया जाना एक तरह से मुसल्मानों की हालत हुकूमत किसी भी पार्टी की हो अच्छी कह नहीं सकते हैं इतना जरूर आज का मौज़ू कैसा लगा इस पर जरूर कमेंट करें इत्याद देखने के लिए शुक्रिया अल्लहाफ पुछड है और लाव हैं तरह से लगार किसी याइशची क।ारी में जरूर आज़।